पिछले पांच साल से कर रहा हूँ, आगे भी करना चाहता हूँ, मुझे सेवा का मोका दोगे न, पक्का दोगे हैं, और मैं आपको वाजा करता हूँ, इस धर्ती के बेटे के नाते, मैं आपके लिए जितना कर सकता हूँ, कभी पीछे नहीं रहूंगा बाई लेकिन अगर यहां आपको ऐसे लोगों को बिठा दिया, जो काम को आगे ही न बढ़ने दे, तो क्या होगा, मैं कितना ही दिल्ली से जोर लगाऊ, काम हो पाएगा क्या, रुकावट आएगी कि नहीं आएगी, इसलिए भाईयों भेहनों, यहां भाजपा की सरकार बनाईए, ताकि मैं आपकी सेवा अच्छी तरह से कर सकूँ, भाईयों भेहनों, कॉंग्रेस ने अपने लंबे शासन में, हिमाचल का जितना नुक्षान किया है, उसकी भरपाई के लिए, और फिर तेजगती से काम कर ले के लिए, भाजपा को दुबारा जीताना, भाजपा को बार बार जीताना, और दिल्ली की मोदी सरकार की भी, भाजपा सरकार को पुरी मदद मिलती रहे, ये पक्का करने वाला ये चुनाव है, साथ्यों, कॉंग्रेस कैसे काम करती है, इसका मैं आपको एक उधान देता, एक एक चीज याद रखे भुलना मत, पचाश साल से जादा हो गए, जब कॉंग्रेस ने गरीबी हटाओ की बात कही थी, जब भी आओ, गरीबी हटाओ की नारे दगाओ, गरीबी हटाओ नारे लगाओ, बादा करना और लोग भी मानते दे हाँ यार गरीबी जाएगी जुनाव होते गए गरीबी हटाओ का नारा देकर कॉंग्रेस सरकार बनाती गई लेकिन देश से गरीबी नहीं है जूठे बाइदे करना जूठी गारंटी देना ये कॉंग्रेस की पुरानी तरकीव रही है आपको याद होगा किसानों को कर्ज माफी के नाम पर कॉंग्रेस किस तरह जुठ बोलती रही इसका गवाबी पुरा देश रहा है कॉंग्रेस की सच्चा ये है कि 2012 में जिस घोषना पत्र पर जुनाव जीते मैं आज से दस साल पहले की बात कर रहा हूँ उसमें आप निकाल करके देख लीजिए 2012 में उनके जो वादे किये थे जो उनके गोषना पत्र में लिखा था एक भी काम उन्होंने 2012 से 17 आपने उनको सरांखों पर बिठाया आपका एक भी काम उन्होंने किया नहीं खोल करके देखा नहीं गोषना पत्र उन्होंने जबकि भाजपा की पहचान है कि जो हम कहते हैं उसे पूरा करने के लिए दिन रात खपा देते हैं भाजपा जो संकल्प लेती है उसकी सिद्धी करके दिखाती है भाजपा ने जिम्मु कश्मीर से आर्टिकल 370 दिया था ना पूरा किया कर नहीं किया पूरा किया कर नहीं किया भाजपा ने राम मंदिर बनाने का संकल्प लिया था और वो दिनने भी इसी हिमाचल की धर्ती में पालमपूर में भाजपा की वर्किंग कमिटी में दिनने किया गया था भाजपा की वर्किंग कमिटी में दिनने किया गया था आज राम मंदिर बन रहा है कर नहीं बन रहा है अब बताए बन रहा कर नहीं बन रहा है ऐसे नहीं जड़ा जोरों से बोलिये बन रहा कर नहीं बन रहा है बादा निभाया कर नहीं निभाया बतन पुरा किया कर नहीं किया साथ यो भाजपा के संकल्पों के सिद्धी का एक और दुरा ये तो हमारी वीरों की भूमी है हर परिवार फोजी परिवार है हर घर हिंदुस्तान के सुरुच्छा का कीला है अब देखिए बन रैंक बन पेंशन एक ऐसा उदावनन है वो कॉंग्रेस को जानने समझने के लिए काफी है कॉंग्रेस 40 साल से देश के फोजियों को हर चुनाव में वादा करती थी आपके हिमाचल के मेरे फोजी परिवार पराबरियाद होगा हर बार वादा करते थे बन रैंक बन पेंशन बस आ जाएगा चुनाव जितादो आ जाएगा कितनी सरकारे बनी कितने ही प्रदानमंत्रिया आए कितनी बार वादे करके गए लिकिन इतने वर्षों तक केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार रहने के बावजूद भी बे कभी भी बन रैंक बन पेंशन को लागू नहीं किया और दिखावे के लिए बजेट में मामली सो दो सो तिन सो करोड डुपर डाल देते जो लिख देते थे लिगे इससे होना नहीं था ये आँख में धुल जोकरे कि उनकी आदक जुठे वादे करना चुनाओ जीतना फिर भूल जाना यही उनका चरित्रा ये माचल में हर बार वो जुठ बोलते रहे देव भूमी में जुठ बोला है देश की वीर माताओं के सामने जुठ बोला देश के वीर जमानों के सामने जुठ बोला भाईयो बेनो मैं हिमाचल में आया था 2014 में चुनाओ में आपके वोट मांगने के लिए आया था और मैंने हिमाचल में आकर के मैं कहा था मैं जानता हूँ मामला बहुत बड़े धन का है धन खर्च करना पड़ेगा तीजोरी खाली करने पड़ेगी लेकिन ये बादा मैं पूरा करूँगा भागयो बैनो वन रैंग वन पैंशन का बादा हमने पुरा किया गर नहीं किया किया गर नहीं किया बादा 40 साल तक उन्हों ने किया ता नहीं पुरा किया हमने बादा किया पांच साल के बीतर पुरा कर दिया था भागयो जुबा की कीमत होती है और लोग तंत्र में भारतिय जनता पार्टी की जुबा जनता जनारदन को समर्पित होती है जनता जनारदन के लिए संकल्पित होती है भाईयो वन रैंक वन पेंशन लागो होने की विज़र से हमारे रिटायर फोजी साथियों की जेब में उनके परिवार के पास पहले जो पेंशन जाता था उससे अतिरिक और साथ हजार करोड रुपिया मेरे इन फोजी परिवारों क परहे जेब में गए भाईयो साथ हजार करोड रुपिया बहुत बड़ी अमांट होती है कि क्या कॉंग्रे सरकार होती कि ये साथ हजार करोड रुपिया के मेरे फोजी परिवारों के घर में आते क्या फोजी परिवारों के विद्वाओं के घर में जाते क्या भाईयों भेनों कॉंग्रिस की सरकार होती तो आज भी वन रैंग वन पैंशन के नाम पर आप लोगों को ठगती रहती साथियों उनके बादे कभी सही नहीं निकले इस चुनाओं में भी बादे करने में पीछे नहीं अटेंगे उन पे भरोसा मत करना कॉंग्रिस का एक और इतियास रहा है जिसकी बहुत चर्चा नहीं हुई है आज के युवा तो ये भी नहीं जानते होंगे कि आजहादी के बाद देश का पहला गोटाला